हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका, आपके अपने यूट्यूब चैनल दी सरस्वती अकेडमी में आज का टॉपिक है, कैरेक्टर स्केच अचुबुकॉफ तो आएए देखते हैं इस प्रश्ण का उत्तर, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल दी सरस्वती अकेडमी को सब्सक्राइब जरूर करें प्रश्ण है, राइट दे कैरेक्टर स्केच अचुबुकॉफ इसका आंसर है, चुबुकॉफ is portrayed as a practical man शुबुकॉफ को एक व्यभारिक व्यक्ती के रूप में चित्रित किया गया है वो अपने धन और सामाजिक स्थिती को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है and he sees his daughter's marriage as a means to achieve this goal और वह अपनी बेटी की शादी को इस लक्ष को प्राप्त करने के साधन के रूप में देखता है he is eager to have Lomov as his son-in-law वह Lomov को अपने दामाद के रूप में रखने के लिए बेताब है because he believes that Lomov's wealth and status will benefit his own family क्योंकि उसका मानना की Lomov की संपत्ती और रुद्बे से उसके अपने परिवार को लाब होगा Shubukov is also shown as being rather manipulative using his daughter as a pawn to achieve his own ends Shubukov को अपनी इच्छा पूरी करने के लिए अपनी बेटी को मोहरे के रूप में इस्तेमाल करते हुए चाला की से काम लेने वाले के रूप में भी दिखाया गया है He tries to convince Natalia to marry Lomov by telling her that he is a good match and that she will be happy with him वह Natalia को यह कहकर Lomov से शादी करने के लिए मनाने की कोशिश करता है कि वह एक अच्छा जोड़ा है और वह उसके साथ खुश रहेगी In summary, Chubukov is a practical, materialistic, and manipulative character Sankshep में, Chubukov एक व्यवहारिक, भौतिकवादी और चाला की करने वाला पात्र है who is primarily concerned with increasing his own wealth and social status जो अपने स्वयम के धन और सामाजिक स्थिती को बढ़ाने के लिए मुख्या रूप से चिंतित है He sees his daughter's marriage as a means to achieve this goal वह इस लक्ष को प्राप्त करने के लिए अपनी बेटी की शादी को एक साधन के रूप में देखता है and is willing to use any means necessary to achieve it और इसे प्राप्त करने के लिए आवश्यक किसी भी साधन का उप्योग करने को तयार है